तो दोस्तों, एक और नया दिन और मैं Baljeet Parmar हाजिर हूँ। आज अपनी इस चैनल का Baljeet Parmar 4 U का दो सौवां एपिसोड लेके अपने आप में मुझे भी यकीन नहीं होता कि कब चैनल शुरू की थी और कब 200 एपिसोड भी पूरे हो गए। और ये सब आप लोगों की मेहरबानी का सदका है, आपका प्यार है, आपकी दी हुई मोहब्बत है और आपका जो इतना लंबा समय साथ में जुड़े रहने का एक जो आपने दिखाया, वो एक कमिटमेंट दिखाई, जो लिसनर्स की कमिटमेंट होती है एक चैनल की तरफ, ये सब उसका नतीजा है नतीजा है कि आज हम इस पायदान पर पहुँचे हैं। दो सौ एपिसोड कोई आसान काम नहीं होता। मैंने जब शुरू की थी चैनल तो वो हफ्ते में तीन दिन प्रोग्राम किया करता था, लेकिन आपकी फरमाइश पे, आपके कहने पे, आपके जो आपकी इच्छा थी उसको पूरा करते हुए कोई पाँच एक महीने पहले हमने इसको डेली चैनल बनाया, रोज़ का एक प्रोग्राम करने लगे। आपने बहुत अच्छा हुंगारा दिया, आपके व्यूज़, आपकी सलाह, आपके ख्याल और आपकी शिक्षा जो देते थे मुझे आप, उससे मुझे भी बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। तो आज इसके एक बार फिर आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया इस चैनल को पैट्रनाइज करने के लिए। तो आज इस दो सौवें एपिसोड में हम उस शख्स की बात करेंगे जिसके बारे में आप बार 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 एक रिक्वेस्ट भेजते रहे कि हमें कहानी सुनाइए। Vasai virar नालासोपारा के जो एक बिना ताज का बादशाह, जिसको हम कहते हैं किंग विदाउट अ क्राउन या किंग विदाउट अ थ्रोन, वो था Bhai Thakur. है, आज भी है, आ, लेकिन क्राइम की दुनिया से अब आ, एक किस्म से रिटायरमेंट ले ली है, लेकिन नाम जो था वो आज भी है। उनका जो दबदबा, उनका जो एक असर रसूख, एक उनकी वहाँ पे दादागिरी, पहले बदमाशी की चलती थी, आज पॉलिटिक्स की चलती है, या इकोनॉमिक पावर, पैसे की ताकत इतनी हो जाती है कि वो आपको दादागिरी से कहीं ज़्यादा ताकत, शक्ति प्रदान करती है। तो Bhai Thakur जो हैं वो Vasai virar एरिया महाराष्ट्र का एक है, Mumbai के नज़दीक, और उसकी जो एक स्ट्रेटजिक लोकेशन है उसका बहुत बड़ा फ़ायदा Bhai Thakur को शुरू से मिला। शुरू शुरू में हम भी जब नए नए Mumbai में गए थे, उसके थोड़े दिनों के बाद, उसके बाद जब पत्रकारिता में आए तो वरदा राजन मुडलियार अपना हाजी मस्तान, करीम लाला और दाऊद के बाद अगर किसी का बड़ा नाम उन दिनों में चलता था तो Bhai Thakur का चलता था। बेसिकली इनका काम शुरू से कई लोग पहले पहले जो समझते थे कि ये subhashsinghthakur की तरह या और ठाकुर लोगों की तरह उत्तर प्रदेश के या बिहार के रहने वाले डॉन होंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि उनका उत्तर प्रदेश या बिहार से कोई लेना देना नहीं है। वो ब्लू ब्लडेड महाराष्ट्रियन हैं, महाराष्ट्र के ही रहने वाले हैं बाप दादा परदादा के समय से। और वो जो उनका इलाका है वो जद्दी पुश्ती इलाका है उनका, कहीं बाहर से आके वहाँ पे सेटल नहीं हुए। तो मैंने जो बात की थी स्ट्रेटजिक लोकेशन की, जो Vasai Virar नालासोपारा एरिया जो है, पालघर थोड़ा सा उस इलाके में मिल जाता है दूर जाके, तो ये इलाका कुछ इस किस्म का था जहाँ पे पुलिस का कंट्रोल कम था और जो सरकारी जो तंत्र मंत्र होता है, डिप्टी कमिश्नर, कमिश्नर, कलेक्टर, इस किस्म के ऑफिसर उस एरिया से बहुत दूर बैठते थे। ये पूरा इलाका उस समय थाना ज़िला जो गिना जाता था, ये उस ज़माने में जो डिस्ट्रिक्ट ऑफ थाना जो जिसको कहते थे ज़िला, वो हिंदुस्तान का सबसे बड़ा ज़िला गिना जाता था एरिया के हिसाब से और पॉपुलेशन के हिसाब से। उसका एक तरफ जो Mumbai के पास जो एक एलिफेंटा केव्स है वो थाना ज़िला में पड़ती थी, और उससे लेके पूरा समुद्र का इलाका जो था वो नवी Mumbai से लेके थाना पूरा साथ में Vasai-Virar, ये इलाका, ये सारे एक ही ज़िला था। और जो उस ज़माने में जो कमिश्नर पुलिस का होता था वो थाना में बैठता था। और ये पूरा इलाका जो Bhai Thakur का जो फीफडम जिसको कहते थे, जहाँ पे उनकी हुकूमत चलती थी, उस पूरे इलाके का ओवरऑल इंचार्ज एक डीएसपी रैंक का ऑफिसर हुआ करता था जो थाना रूरल में पड़ता था। मतलब कि जो थाना पुलिस कमिश्नर की जो पावर थी वो भी थाना रूरल में नहीं चलती थी। तो थाना रूरल जो एरिया था, जिसमें बहुत बड़ा एरिया था ज़िले का, वो एक एसपी के नीचे आता था, सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस थाने रूरल, और उसका ऑफिस थाना में हुआ करता था। और वहाँ से Vasai-Virar जाने के लिए उस ज़माने में आधा दिन लग जाता था। तो ले दे के Bhai Thakur एंड कंपनी और इसी तरह के जो और क्रिमिनल ग्रुप वहाँ पे चलते थे, उनको सिर्फ एक पुलिस ऑफिसर को मैनेज करना होता था अपने धंधे चलाने के लिए। तो आ, कोई बड़ा ऑफिसर तो सरकार का जाता ही नहीं था वहाँ पे। एक तहसीलदार उस इलाके का अपना था, दो चार पटवारी कानूगो होंगे और इसी तरह से कुछ एक आध और सरकारी अधिकारी, लेकिन ओवरऑल सुपरविजन जो थी वो बहुत लैक्स थी। और दूसरा कुछ उसकी जो आ, जो आने जाने का साधन है वो भी बहुत घूम के आना पड़ता था। जो जहाँ से लोकल ट्रेन Mumbai की तो विरार तक जाती थी बड़े आराम से, लेकिन रोड ओवर ब्रिज नहीं था क्योंकि बीच में एक बहुत बड़ी क्रीक पड़ती है, उसको बोलते हैं वसई क्रीक या भाईंदर क्रीक। तो भाईंदर के बाद समुंदर आ जाता है, जो एक तरफ जो Mumbai आइलैंड सिटी और रूरल एरिया जो हैं उनके बीच में समुंदर का पानी एक तरफ से दूसरी तरफ जाता है और वो जो बीच में जो ज़मीन के बीच में से जाता है वो बहुत बड़ा एरिया है और उसमें आज तक भी कोई रोड ओवर ब्रिज नहीं बन सका। रेलवे लाइन तो अंग्रेज़ों के टाइम पे बन गई थी, उसके बाद उसकी कोई एक्सटेंशन नहीं हुई। तो एरिया बहुत जब Mumbai महंगा हुआ तो एक तो डेवलपमेंट बूम आई, वो नाला सोपारा पहला स्टेशन, वो पानी के बाद समुंदर के बाद, और उसके बाद Vasai virar और ये इलाके वहाँ पे बहुत तेज़ी से डेवलप होने शुरू हुए थे। तो आपने देखा कि जहाँ जहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा वहाँ वहाँ underworld के लोग पनपना शुरू होते हैं। तो यही बात पहले वो खाड़ी के पहले मीरा रोड भाईंदर में देखी गई और उसके बाद जब वहाँ भी जगह कम पड़ने लगी तो समुंदर क्रॉस करके Bhai Thakur के एरिया में नई नई बिल्डिंग, नई नई इमारतें, school, college, hospital, housing societies ये सब खुलने लगी। तो वो एक एक प्रॉपर्टी के ज़रिए पैसा कमाने का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा मिल जाता है underworld के लोगों को और उसका फ़ायदा Bhai Thakur और उसकी फैमिली ने बहुत कमाया। वो ज़माना था जब ज़मीन सोने के भाव बिकती थी। इन्होंने बहुत बड़ा लैंड बैंक क्रिएट किया। लोग तो पैसे का बैंक बनाते हैं, भाई जो ठाकुर भाई ब्रदर्स थे इन्होंने लैंड बैंक बनाया। हज़ारों एकड़ ज़मीन सस्ते भाव पे शहरों के आसपास बहुत सस्ते भाव पे खरीदी और उसको बड़े बड़े बिल्डर्स को बहुत महंगे भाव पे बेची। और जो लोग, जो बिल्डर भी कुछ ज़मीन खरीदते थे, वो दिक्कत आती थी, उसको निपटाने के लिए भी ठाकुर ब्रदर्स का साथ लिया जाता था, इनकी मदद ली जाती थी। तो कोई पुलिस वाला, कोई रेवेन्यू ऑफिसर बीच में नहीं आता था, लिमिटेड ऑफिसर थे, वो पैसा लेके या डर के वो अपना मुंह बंद रखते थे और इनका साम्राज्य बढ़ता चला गया। तो ये थी शुरुआती दिनों की कहानी। और उन्हीं दिनों में जैसे कहते हैं कि एक आदमी जब क्राइम की लाइन में होता है तो उसकी इन्वेस्टमेंट थोड़ी कम से समझी जाती है। किसी केस में अगर कोई कुर्की का ऑर्डर आ जाए या प्रॉपर्टी अटैचमेंट का ऑर्डर आ जाए तो पूरी सालों की कमाई जो है वो पानी में चली जाती है। तो Bhai Thakur ने और इसके रिश्तेदारों ने, इन्होंने बेनामी कंपनियों में इन्वेस्ट करना शुरू किया, जहाँ ऐसे लोगों की कंपनियों में पैसा इन्वेस्ट करना शुरू किया जो इनके अपने बहुत ख़ास आदमी थे, जिनके साथ इनके फैमिली रिलेशंस थे, और उनमें से दीवान हाउसिंग जो कारपोरेशन है वो एक कंपनी थी। दीवान फैमिली जो विरार की रहने वाली, वधावन उनका सरनेम था। एक दीवान साहब हुआ करते थे, वो उसको उस ज़माने में मालिक थे। कंपनी के बाद में उनके बेटे आ गए और वो कंपनी बढ़ते बढ़ते Mumbai की टॉप टेन जो इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी थी उनमें एक वो एच डी आई एल जो अभी पंजाब महाराष्ट्र कोऑपरेटिव बैंक के स्कैंडल में जो 6500 करोड़ रुपए का स्कैंडल हुआ दो साल पहले, आपने पढ़ा सुना, उसमें सबसे बड़ा घोटाला उसी फैमिली ने किया था, जिस फैमिली के पिछले 40 साल से जो 50 साल से जो रिलेशन हैं वो ठाकर परिवार के साथ बहुत गहरे चल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये कहा जाता था कि दीवान वालों का पूरा बिजनेस जो है उसका पैसा वो ठाकुर फैमिली ने लगाया हुआ है। बहुत बार इनकम टैक्स की रेड्स हुई, कुछ नहीं निकला, लेकिन उसके साथ अफवाहें चलती रहती हैं। तो एक बार ऐसे हुआ कि ठाकर के ऊपर इनकम टैक्स की रेड हुई और उसकी अफवाह ऐसी फैली कि इनकम टैक्स को उनके घर से तेरह हज़ार करोड़ रुपया कैश मिला। मतलब ये कोई ये इस किस्म की वो बाद में सोशल मीडिया पे इधर उधर वो खबर बहुत घूमी। हालांकि रेड ज़रूर हुई थी लेकिन इतना पैसा नहीं मिला था। खैर, तो जब कहते हैं कि एवरी डेविल और डेमन मीट्स his nemesis, तो हर आदमी को कहीं ना कहीं उसको आगे टकराने वाला मिल जाता है। तो इतने सालों से इन लोगों की जो दादागिरी चलती थी, स्मगलिंग चलती थी, हफ्ता वसूली चलती थी, एक्सटॉर्शन रैकेट चलते थे, उसके दौरान सबसे पहला केस, क्रिमिनल केस जो ठाकर Bhai Thakur के ख़िलाफ़ रजिस्टर्ड हुआ वो था सुरेश दुबे का केस। वो दो भाई थे, नालासोपारा में डेवलपर थे, बिल्डर थे, उन्होंने कुछ ज़मीन खरीदी थी, आ, पहले की खरीद के रखी हुई थी। Bhai Thakur को जो बड़ा प्लॉट था उनके पास वो इनको चाहिए था, इन्होंने ज़बरदस्ती उससे वो ज़मीन खरीदने की कोशिश की, वो भाई ने रिफ्यूज़ कर दिया। खैर वो लंबी चौड़ी कहानी है, वो आपको मिल भी जाएगी कहीं नेट पे, क्योंकि केस सुप्रीम कोर्ट तक चला वो। तो इन्होंने Bhai Thakur ने उस सुरेश दुबे का और उसके एक दोस्त का मर्डर करवा दिया। तो वो केस मर्डर होने के बाद जब फैमिली पुलिस स्टेशन में गई तो कोई पुलिस वाला उसको रजिस्टर करने को तैयार नहीं था।
ज्यूरिसडिक्शन का क्वेश्चन बना देते थे। कोई कहता था ये दूसरे पुलिस स्टेशन में इलाका लगता है, धमकी तुम्हें नालासोपारा में मिली थी, वहाँ पे जाके कंप्लेंट करो। मर्डर रेलवे स्टेशन पे हुआ, आप रेलवे पुलिस के पास जाओ, या आपको रेलवे स्टेशन पे बुलाया गया था, आप रेलवे पुलिस को कंप्लेंट करो, या आपकी पहली मीटिंग Bhai Thakur के साथ उस पुलिस स्टेशन में हुई थी, वहाँ जाइए। तो मतलब महीनों निकल गए, उस केस की कोई सुनवाई नहीं हुई। तो, तो सुरेश दुबे के भाई बेचारे बहुत लंबे समय तक अर्जियाँ देते रहे, कभी इधर कभी उधर। लेकिन जैसे मैंने कहा कि एक डीएसपी को मैनेज करना होता था, उसको करके तो नीचे पुलिस वाले कोई किसी को सुनते नहीं। अचानक कुछ ऐसा हुआ कि रेलवे पुलिस के एक नए डीआईजी बन के आगे, जिनका नाम था एस एस राडकर, बहुत बढ़िया ऑफिसर थे, मैं उनको जानता हूँ अच्छी तरह। वो उसके बाद Mumbai भी उन्होंने काम किया, आ, कई बार आपने टीवी डिबेट्स में भी देखा होगा उनको, एस एस सुराडकर। तो वो जब उन्होंने टेक ओवर किया, पुरानी फाइल देखी तो उनको उस सुरेश दुबे की फाइल नज़र आ गई। उन्होंने ऑफिसर्स को पूछा कि इसके ऊपर आपने अभी तक आ, कोई कार्रवाई क्यों नहीं की। तो उनमें एक ईमानदार ऑफिसर था, उसने सच्ची बात बता दी कि ये केस पूरा Bhai Thakur से ताल्लुक़ रखता है और हमारे सीनियर्स ने हमें आज तक इसके ऊपर कार्रवाई नहीं करने दी। तो खैर वो भी लंबी चौड़ी कहानी है। अल्टीमेटली एस एस राडकर के दखल के बाद वो केस रीओपन हुआ और Bhai Thakur को अरेस्ट करके जेल में डाला गया। वहाँ से Bhai Thakur की जेल की जेल के चक्कर, जेल की ज़िंदगी शुरू होती है। यहाँ से उसको ज़्यादा अरसा पूना जेल में रखा गया। उसके बाद और केस हुए। दिल्ली का केस मैंने आपको थोड़े एपिसोड पहले सुनाया था, जब नेपाल बॉर्डर से आईबी की टीम इनको चारों पांचों को पकड़ के लाई थी, जिनमें subhashsinghthakur, bhai thakur, श्याम किशोर गिरिका पट्टी, इस किस्म के लोग सब। वो मैं जिक्र किया था कि जिस इंटरोगेशन में जो इंटेलिजेंस ब्यूरो ने की थी, जिसमें subhashsinghthakur ने ये एक बहुत बड़ा क्लेम किया था कि मैंने चार पाँच सौ मर्डर किए हैं, खून किए हैं। तो ये वो उसी चक्कर में Bhai Thakur भी उसी दिल्ली के तिहाड़ जेल में रहा और उसके बाद उम्र कैद हुई। subhashsinghthakur आज तक उम्र कैद काट रहा है और Bhai Thakur की थोड़ी इन्वॉल्वमेंट कम थी। इसकी बाद में बेल हुई। बेल होने के बाद आज के दिन में वो आदमी अपने घर में एक रिटायर्ड लाइफ जो है वो रह रहा है। लेकिन इतने सालों में जो इतना पैसा कमाया, उसमें इन्होंने एक बहुत बड़ा ट्रस्ट बनाया। और अब मैं बता दूं आपको, बड़े बड़े ट्रस्ट जो हैं वो बेसिकली इनकम टैक्स की चोरी करने के लिए बनाए जाते हैं। जो कैश में बिजनेस होता है उसको वाइट करने का एक धंधा है, क्योंकि कई ट्रस्ट को इनकम टैक्स की छूट होती है, तो बड़े लोगों से पैसा लेके उनको वाइट करने का चक्कर भी ट्रस्ट के थ्रू होता है। तो ये वो अपने आप में बहुत बड़ा रैकेट है। तो वो ट्रस्ट के थ्रू इन्होंने काफ़ी कॉलेजेस बनवाए, हॉस्पिटल बनवाए और उसका नाम रखा वाइवा ट्रस्ट। वाइवा वो नहीं जो टेलीफोन की कंपनी है या इलेक्ट्रॉनिक जायंट्स है। फर्स्ट वी आई जो है वो विरार के लिए है, दूसरा वी ए जो है वो वसई के लिए है। Vasai virar वसई को मिला के पहले दो शब्द लेके वो वाइवा उसका नाम रखा। और अभी आपको याद होगा इसी साल जनवरी में 21 जनवरी, अब मुझे डेट याद है क्योंकि मेरे जन्मदिन की तारीख है, 21 जनवरी को बहुत बड़ी एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट की रेड इसी साल ठाकर परिवार के ऊपर पड़ी। बहुत बड़े ऑफिसर गए और काफ़ी कुछ वहाँ से मिला और उसमें कोई एक हज़ार करोड़ के डॉक्यूमेंट ऐसे मिले जिसमें पंजाब महाराष्ट्र बैंक का और वधावन परिवार का, दीवान परिवार का एक हज़ार करोड़ की ट्रांसफ़र जो है वो ये वाइवा ट्रस्ट में की गई। वो इन्वेस्टिगेशन चल रही है, अभी तक साल होने वाला है, क्या निकला पता नहीं, लेकिन एक हज़ार करोड़ बहुत बड़ा अमाउंट होता है। जो गरीब लोग, जो छोटे बेचारे लोगों ने अपना पैसा बैंक में रखा था, वो आज तक बेचारे रो रहे हैं, उनको इंसाफ नहीं मिला। और जो वधावन परिवार जो है वो हज़ारों करोड़ रुपए अपने दोस्तों के नाम पे, उनके ट्रस्ट के नाम पे ट्रांसफ़र करके अपनी जो धंधे की कार्रवाइयाँ थी वो ब्लैक को वाइट, वाइट को ब्लैक करना और पैसे को छुपाना और आगे इस्तेमाल करना, वो ठाकर ब्रदर के साथ मिलके ये परिवार करता रहा। आज के दिन में उनकी भी प्रॉपर्टी जो है वो ईडी ने सील की हुई है, सीज की हुई है, वो बेच नहीं सकते। एक हज़ार एकड़ लैंड एरिया Vasai virar का वो भी एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने सील किया हुआ है, सीज किया हुआ है। तो इस किस्म के, और उनका बगला विरार वाला भी सीज किया, अंदर अंदर लॉक एंड की रखा हुआ है बैंक ने, ईडी ने बैंकों को इंस्ट्रक्शन दी गई है, उनका अकाउंट नहीं चलने चले जाएंगे। तो इस तरीके से आप अंदाज़ा लगा लिए एक हज़ार एकड़ ज़मीन अगर उस एरिया में उसकी तीन चार एकड़ करोड़ एक एकड़ की ज़मीन कीमत भी डालें तो चार हज़ार करोड़ रुपए की ज़मीन जो ईडी को मालूम पड़ी है आज के दिन में, उसके मालिक वो वधावन और ये ठाकर परिवार है। उसी तरह एक हज़ार करोड़ जो बैंक का गया उसका हिसाब किताब अभी ईडी मांग रही है। तो ये एक तरीका एक इतना बड़ा ऑर्गेनाइज वे पे, एक ज़माना था जब लोग मखौल से कहा करते थे कि दाऊद के पास उतना पैसा नहीं है जितना Bhai Thakur के पास है। तो दाऊद के साथ मिलके Bhai Thakur ने बहुत स्मगलिंग का काम भी किया। एक बहुत बड़ा वो केस हुआ था, एक स्मगलिंग की एक बोट आई थी लेके चांदी, सिल्वर सिल्वर ब्रिक्स, वो इनगॉट वो लेके जब आ रहे थे तो वो हाई टाइड लो टाइड के चक्कर में वो बोट पलटी हुई और जो सिल्वर था वो उसी क्रीक में गिर गया। कोडाल विलेज वहाँ पे है, वडराई एरिया उसको कहते हैं, वडराई। उसमें कुछ लोगों ने, और कोस्टल इलाके में रहने वाला हर आदमी तैराक होता है, उस पानी में तैरना आता है उसको, तो बहुत सारे लोगों ने वो जाके नीचे से उस जो सिल्वर था वो पानी से निकाल के छुपा के रख लिया था। तो अब जो स्मगलर थे उनको वो अपना सामान वापस लेना था सिल्वर, उन्होंने Bhai Thakur की मदद ली। तो लोग बता नहीं रहे थे, तो एक जैसे एक बहुत बड़ा मास एक्शन होता है, तो वडराय और कोडाल गांव के लोगों को बहुत बुरी तरह पीटा गया, मारा गया और काफ़ी हद तक वो सिल्वर बरामद भी किया गया। वो केस भी बहुत बड़े लेवल पे चला, उसमें भी अरेस्ट हुई और उसमें बदनामी भी काफ़ी हुई कि इस तरह से गरीब लोगों को मारना पीटना नहीं चाहिए था। ये बिल्कुल कानून की धज्जियाँ उड़ा दी गई और ये इनके साथ मिला। और ऐसे ही अगर आप देखें तो हिंदुस्तान की जो बड़ी अमीर फैमिलीज़ हैं, उनके पास जो व्हीकल्स होते हैं वो बहुत महंगे, और वो शायद हिंदुस्तान में दो ही ऐसे होंगे जिनके पास दुनिया भर के जो हर किस्म के महंगे महंगी जो कारें हैं उनकी सबसे बड़ी कलेक्शन जो है लेटेस्ट कारों की, वो वो या तो अंबानी ख़ानदान के पास है तो या Bhai Thakur के पास। कोई ऐसा नई गाड़ी का महंगा मॉडल नहीं होगा जो इन दोनों परिवारों के पास नहीं है। और पीछे इनका Bhai Thakur की बेटी की शादी थी, उसमें एक स्पेशल हेलीपैड बनाया गया वो वाइवा कॉलेज की ग्राउंड में, क्योंकि बाई रोड जब आप Mumbai से जाते हो तो बहुत घूम के जाना पड़ता है। वहाँ पे जो चाइना क्रीक जो है वहाँ से वो ब्रिज अंडर रिपेयर था, तो जो जो अहमदाबाद रोड है, बॉम्बे अहमदाबाद रोड, उस रोड से आपको जाके बहुत आगे जाके अहमदाबाद रोड से लेफ़्ट जाके आपको विरार जाना पड़ता है। वहाँ से ब्रिज क्रॉस करके आगे इनका जो घर ऑफिस जो कॉलेज था वहाँ जाना। तो जो वी I P थे उनके लिए सड़क के रास्ते से जाना बहुत मुश्किल था, इसलिए उनके लिए स्पेशल हेलीकॉप्टर सर्विस का अरेंज किया गया। और वो हेलीकॉप्टर में बैठ के जाने वालों में से जो बड़े बड़े लोग थे, बहुत थे, मुझे कुछ नाम याद हैं, उसमें राज ठाकरे उस हेलीकॉप्टर में गए, उनका एक सरदेसाई बहुत बड़ा लीडर था उनकी पार्टी का, मनसा का, वो साथ दूसरे हेलीकॉप्टर में गया। संजय राउत जो शिवसेना के स्पोक्स पर्सन भी हैं, वो उनकी फैमिली भी हेलीकॉप्टर में गई। और दीवान भाई बाप बेटा राकेश बधावन और उसका बेटा सारंग, वो भी हेलीकॉप्टर्स में गए। और बहुत से बड़े बड़े लोग फिल्म इंडस्ट्री के, पॉलिटिशियन, हर शेड के, उस शादी में उन्होंने तकरीबन दस हज़ार लोगों ने उस दिन वहाँ पे खाना खाया उस शादी का। डिफरेंट किस्म के जो खाने परोसे गए थे, पार्किंग का अरेंजमेंट किया गया था और कोई पाँच सौ से ज़्यादा तो सिक्योरिटी वाले लगाए हुए थे लोगों को गाइड करने के लिए। तो ये एक किस्सा है Bhai Thakur और उसके परिवार का। तो आज के दिन में वो एक रिटायर्ड लाइफ जो है वो अब विरार में अपने घर में बिता रहे हैं। कोई कमर की शायद उनको प्रॉब्लम है तो बेल्ट बांधी है, मैं आपको फ़ोटो दिखाऊंगा आज। तो वो शख्स जिसके नाम से एक ज़माने में विरार थरथराता था, कांपता था, वो डर और वो नाम आज भी कायम है। उनकी एक पॉलिटिकल पार्टी है जिसके तीन एमएलए हैं, उनके घर के सब मेंबर हैं, एक बाहर का है। तो एक पॉलिटिकल पहुंच आज भी है। तो बहुत पहले जब मैंने सुराडकर साहब से बात की थी, जब मैंने अखबार में रिपोर्ट दी थी, थी तो उन्होंने एक बात कही थी सुराडकर साहब ने कि Bhai Thakur जैसे लोगों का पनपने का एक ही कारण होता है, एक लैक ऑफ पॉलिटिकल will और दूसरा लैक ऑफ पुलिस एक्शन। तो ये दोनों काम सुराडकर ने किए। तो एक नकेल इनके काम को पड़ी थी जो उसके पहले कभी किसी ने पूछा नहीं था। तो आज के दिन Bhai Thakur का किस्सा आपने सुना। आने वाले दिनों में कुछ और किस्से कहानियाँ लेके फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए आप सबका शुक्रिया, धन्यवाद।